नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बाजारों की चाल में। मैं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजारों की चाल में आप सबके लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं यहाँ पे कम्युनिटी बाजार का अपडेट। जानेंगे कि आज हफ्ते के पहले कारोबारी दिन शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का बाजार कैसा कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है और उस पर हमारे एक्सपर्ट की क्या राय है। हाँ, हम देख रहे हैं यहाँ पे कैसे सीड का अक्टूबर वादा 6150 पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। कैसे के अंदर 1% की हल्की सी करेक्शन सुबह के मुकाबले अब बनती हुई नजर आ गई है। सुबह के कारोबारी सत्र में हमने देखा था कि कैसे सीड के अंदर 6200 के लेवल्स देखने को मिले थे, वहीं से अब देख रहे हैं कि इस वक्त 1% की हल्की सी करेक्शन बनती हुई नजर आ रही है। कह सकते हैं कि ऊपरी स्तर से एक मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है। बात करें चने की, तो चने का अक्टूबर वादा देख रहे हैं कि आज भी 5210 पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। आपको बता दें कि चने की जो क्लोजिंग हुई थी वो भी अच्छी खासी होती हुई नजर आई थी। चने की क्लोजिंग 5230 के 5250 के आसपास ही होती हुई नजर आई थी। इस वक्त देख रहे हैं कि चने का अक्टूबर वायदा आधे फीसदी की करेक्शन के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। और जो अभी एक्सपर्ट्स हैं वो भी यही बता रहे हैं कि चने के अंदर एक अभी सीमित दायरे वाला जो माहौल है अब वो अभी भी जारी रह सकता है। इस कारोबारी सप्ताह भी चने की जो कीमतें हैं वो एक सीमित दायरे वाली देखने को मिल सकती हैं। बात करें यहाँ से अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल का दिसंबर वादा देख रहे हैं 2548 पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है, 2.25% की तेजी के साथ, और 2588 का ही लगा चुका है। हम देख रहे हैं कि बिनौला खल की जो कीमतें हैं आज दिसंबर वादे के अंदर 2500 के ऊपर आज भी सस्टेन होकर चल रही हैं। और अब जानकारों का मानना है कि धीरे धीरे जिस हिसाब से बिनौला खल की जो कीमतें हैं उनके अंदर एक बिनौला खल की जो कीमतें हैं उनके अंदर एक हल्की हल्की बढ़त बनती हुई नजर आ रही है। तो अब बिनौला खल की कीमतों में एक शॉर्ट कवरिंग मूव भी बनता हुआ नजर आ सकता है। तो आज शाम के कारोबारी सत्र में किस कृषि फसल में क्या करके चलना सही रहेगा, आइए जान लेते हैं अपने एक्सपर्ट से। इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं एसएमसी के रिसर्च एसोसिएट रविंद्र शर्मा जी। रविंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Market Times TV पर।
धन्यवाद जी।
रविंद्र जी, सबसे पहले आपसे कैसे के बारे में जानना चाहूंगा। देख रहे हैं कि सुबह तो कैसे सीड का वायदा बाजार 6200 पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा था, अब देख रहे हैं कि 6100 के लेवल पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। 100% की गिरावट है, अब आपको 100 रुपए की गिरावट है 1% की, तो अब आपको क्या लग रहा है कैसे के अंदर अब आने वाला कल कैसा देखने को मिल पाएगा? क्या ये करेक्शन और गहराएगी या फिर खरीदारी निकलेगी?
देखिए, अभी अगर कैस्टर के चार्ट्स को देखें तो एक शॉर्ट टर्म करेक्शन यहाँ पे लग रही है और उसी करेक्शन को मार्केट जो है वो इस समय दिखा रही है। यहाँ से अगर ट्रेंड इसका रिवर्सल होना है तो 6080 के नीचे की क्लोजिंग होनी चाहिए और उसके नीचे अगर क्लोजिंग करता है तो फर्दर करेक्शन देखने को मिलेगी, नहीं तो वापस से यहाँ से रिबाउंड देखने को मिलेगा 6080 के आसपास से और फिर वो अपसाइड जाके रुक सकता है 6250 के अराउंड। तो यहाँ से एक रेंज बाउंड मूवमेंट की आने वाले टाइम में लग रहा है कि एक रेंज बाउंड मूवमेंट में स्टक हो सकती है कमोडिटी और अगर 6240 या 50 के ऊपर क्लोजिंग नहीं देता है तो एक रेंज में ही ट्रेड करेगा।
जी। इस तरह रविंद्र जी बात करें चने की, तो चने में देखा है हमने कि 5200 के लेवल्स पर ही क्लोजिंग देने में, इस बार भी 5200 के लेवल्स पर क्लोजिंग देखने को मिली थी चने की, और आज भी देख रहे हैं कि 5200 के लेवल्स पर ही ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो रविंद्र जी देख रहे हैं कि चने में एक सीमित दायरा देखने को मिल रहा है, जबकि अब त्योहारी मांग भी है, त्योहारी सीजन भी है, उसके बावजूद देख रहे हैं कि चने में खरीदारी निकलती हुई नजर नहीं आ रही है। आपको क्या लगता है चने के अंदर क्या कुछ तेजी के आसार हैं, और अगर है तो कब से देखने को मिल जाएगी तेजी?
देखिए, जैसे पहले भी मैंने बताया था आपको कि चना प्राइसेस में जो बाइंग है वो दिवाली के आसपास जाके ही इनिशिएट होने के ज़्यादा चांसेस हैं और अभी दिवाली काफ़ी दूर है, इसीलिए इस पैक में थोड़ा सा स्लो डाउन दिखेगा और एक रेंज बाउंड मूवमेंट देखने को मिलेगी और उसी तरीके से ये मूव कर भी रहा है और आने वाले समय में एक रेंज बाउंड में ही ज़्यादा देखने को मिलेगा।
जी।
लेकिन जैसे जैसे दिवाली पास आएगी तो प्राइसेस अपसाइड मूव करेंगे और 5500 के लेवल तक अपसाइड मूव इसमें आ सकता है।
जी, तो यानी कि जब दिवाली आएगी तब चने की जो प्राइसेस हैं वो अपसाइड मूव करते हुए नजर आ सकते हैं। रविंद्र जी के मुताबिक चने की कीमतें 5200 से उछलकर 5500 तक का लेवल दिखलाती हुई त्योहार के आसपास नजर आ सकती हैं। रविंद्र जी बात करें बिनौला खल की, तो बिनौला खल में भी देख रहे हैं कि धीरे धीरे एक अपसाइड मोमेंटम बनता हुआ नजर आ रहा है। अब आपको क्या लगता है बिनौला खल में जो तेजी है कंसिस्टेंसी के साथ बढ़ती रहेगी या फिर बिनौला खल में भी एक ऊपरी स्तर देखने के बाद प्रॉफिट बुकिंग बनेगी?
देखिए, कोकोट की बात करें तो कोकोट प्राइसेस अभी लगभग 2% की तेजी के साथ अपसाइड मूव कर रहे हैं और यहाँ से फर्दर अपसाइड देखने को मिलेगी। पहले भी हमने ये बताया था कि प्राइसेस जो है ये अपसाइड अपर डायरेक्शन की तरफ ही मूव करेंगे क्योंकि करेक्शन ऑलमोस्ट कंप्लीट होती हुई दिख रही थी इस कमोडिटी में।
जी।
और आज अगर हम देखें तो अपसाइड में 2600 के आसपास का हाई लगाने के बाद कमोडिटी अभी 2520, 2530 के आसपास ट्रेड कर रही है और अपर साइड में इसके पास अभी और भी रूम है। 2580 तक ये प्राइसेस जो है ये मूव कर सकते हैं और अगर 2580 के ऊपर प्राइसेस ब्रेक करके फर्दर अपसाइड चलना स्टार्ट करते हैं तो 2900 तक के लेवल पोजिशनल बेसिस पे देखने को मिल जाएंगे और सपोर्ट जो है ये 2480 का ही रहेगा क्योंकि cotton प्राइसेस भी अपसाइड है तो वहां से भी इसको सपोर्ट मिल रहा है।
जी।
और oil सीड पैक की बात करें तो सोयाबीन भी अभी गिरावट नहीं शो कर रहा है और उस साइड से भी इसको स्ट्रेंथ मिल रही है, इसलिए हम देखते हैं कि प्राइसेस जो है ये अपसाइड मूव कर रहे हैं।
जी। रविंद्र जी बात करें यहाँ से अगर मसाला कॉम्प्लेक्स की, तो देख रहे हैं कि जो मसाला कॉम्प्लेक्स बीते कारोबारी सप्ताह सुस्ती के साथ कारोबार करता नजर आया था, आज देख रहे हैं कि हफ्ते के पहले कारोबारी दिन अच्छे खासे लेवल्स पर कारोबार करते हुए नजर आ रहा है, बढ़त बनती हुई नजर आ रही है मसालों के अंदर। अब आपको क्या लगता है, क्या मसालों में जब बढ़त है अब यहाँ से जारी रहेगी या फिर उठापटक का माहौल मसालों में अभी देखने को और मिलेगा?
देखिए, डोमेस्टिक डिमांड जो है ये मसाला की और एक जो एक्सपोर्ट डिमांड है वो भी काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है और उसी वजह से हम देख रहे हैं कि प्राइसेस जो है ये सपोर्टिव है थोड़ा अपसाइड को। अभी आने वाले दिनों में भी टेक्निकल चार्ट्स को अगर रीड करें तो यहाँ से अपसाइड जरूर देखने को मिलेगी। turmeric थोड़ा सा वीक हो सकता है, लेकिन turmeric को छोड़ के jeera और dhaniya जो है ये काफी पॉजिटिव मूव दिखा सकते हैं। dhaniya की बात करें तो अपर साइड में 8100 तक के लेवल इसमें देखने को मिल सकते हैं। वहीं jeera की बात करें तो jeera में भी 14,700 से लेके 14,900 तक के लेवल इसमें देखने को मिल सकते हैं।
जी रविंद्र जी, बात करें अगर ग्वार कॉम्प्लेक्स की तो देख रहे हैं कि सुबह के मुकाबले शाम में ग्वार के अंदर एक प्रॉफिट बुकिंग बनती हुई नजर आ रही है। आपको क्या लगता है ये प्रॉफिट बुकिंग यहाँ से और डीप जाएगी या फिर यहाँ से एक बाइंग निकलेगी?
देखिए, जरूर देखने को मिल सकती है क्योंकि डिमांड जो है हुई है और उसी वजह से प्राइसेस भी डाउनवर्ड आ रहे हैं। लेकिन crude साइड से इसे सपोर्ट मिल सकता है कमोडिटी को और रिबाउंड होने के पूरे चांस है, ये रिबाउंड कर सकती है।
जी।
और वही ग्वार गम की बात करें तो ग्वार रिबाउंड देखने को मिल सकता है। 9650 के आसपास का सपोर्ट है कमोडिटी का, तो अगर वहां से रिबाउंड करती है तो फर्दर अपसाइड देखने को मिलेगा।
रविंद्र जी, आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा क्या आप एक बार फिर से ग्वार गम और ग्वार सीड के लेवल्स रिपीट कर सकते हैं क्योंकि आपकी आवाज़ कट गई थी।
जी बिल्कुल। ग्वार सीड की बात करें तो ग्वार सीड में 5700 के आसपास के सपोर्ट हैं और वहां से अगर प्राइसेस को crude oil की तरफ से भी सपोर्ट में crude प्राइसेस जो है वो अपसाइड मूव कर रहे हैं, तो चांसेस यही है कि 5700 के आसपास से ग्वार सीड जो है ये रिबाउंड करके अपर साइड में 5950 से लेके 6000 के लेवल तक मूव कर सकती है।
जी।
वहीं ग्वारगम की बात करें तो ग्वारगम में 9650 के आसपास का सपोर्ट है। चांसेस ज्यादा यही है कि वहां से प्राइसेस को अपसाइड देखने को मिलेगा और अपर साइड में 9900 तक का देखने को मिल सकता है।
जी, तो यानी कि ग्वार में अभी भी तेजी बाकी है। ग्वार में रविंद्र जी के मुताबिक खरीदारी में अभी रहा जा सकता है। रविंद्र जी, बात करें अगर यहाँ से एडिबल oil कॉम्प्लेक्स की तो देख रहे हैं कि mustard सीड का अक्टूबर वायदा करेक्शन के साथ कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। 8500 का लेवल ब्रेक हो चुका है, 8471 पर है, आधे फीसदी की करेक्शन के साथ। रविंद्र जी, अब आपको क्या लगता है जिस हिसाब से स्पॉट मार्केट के अंदर हाजिर बाजार में किसान माल अपना रोक रोक कर ला रहे हैं और आपने जैसे पहले इंटरव्यूज में भी बता चुके हैं कि mustard सीड का देश में इतना स्टॉक नहीं है, लगभग 30 लाख टन के आसपास है और न्यू क्रॉप आने में भी अभी 4 से 5 महीने का समय बाकी है, तो ऐसे में आपको लगता है कि जो mustard सीड है वो 9000 के भी अबव जाती हुई नजर आ पाएगी?
जी बिल्कुल, mustard की बात करें तो mustard में हमने पहले भी काफ़ी डिस्कस किया है इसी चीज़ पे कि इसमें स्टॉक जो है, कैरी ओवर स्टॉक्स जो है वो काफ़ी कम है और उसी का असर जो है वो प्राइसेस पे देखने को मिल भी रहा है। Already 55% year on year basis पे कमोडिटी जो है ये अपसाइड मूव कर चुकी है और यहाँ से अभी और ज़्यादा अपसाइड देखने को मिल सकती है। ज़रूर एक करेक्टिव मूव में है इस टाइम पे, यहाँ से करेक्शन ज़रूर देखने को मिल सकती है। ये करेक्शन डाउन साइड में 8350 तक एक्सटेंड हो सकती है, लेकिन वहां से अगेन अपसाइड देखने को मिलेगी तो इस बार ये 8700 के ऊपर होल्ड करेगी तो चांसेस ये लग रहे हैं कि 9000 तक की कमोडिटी मूव कर सकती है।
जी रविंद्र जी, यहीं से बात करें सोयाबीन की, तो सोयाबीन का अक्टूबर वायदा देख रहे हैं 59.58 पर है, 0.75% की तेजी है। रविंद्र जी, खबरें ये भी निकल के सामने आई कि जो ग्लोबल सोयाबीन प्रोडक्शन है वो ज्यादा रह सकता है। आपको क्या लगता है, अगर ग्लोबल सोयाबीन प्रोडक्शन ज्यादा रहा तो क्या इसका इंपैक्ट घरेलू लेवल पर भी देखने को मिल पाएगा, डोमेस्टिक लेवल पर इसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा?
देखिए, जो ग्लोबल कॉन्फ्रेंस अभी रिसेंट में हुई थी और उस पे जो इंडिया का सोयाबीन प्रोडक्शन जो एस्टिमेट किया गया है वो 10 मिलियन टन्स के अराउंड एस्टिमेट किया गया है, कंपैरेटिव 8.9 मिलियन टन जो लास्ट ईयर हुआ था उससे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है। तो अगर वैसा होता है तो ऑब्वियसली प्राइसेस जो है ये प्रेशराइज्ड होंगे और डाउनसाइड मूव देखने को मिलेगा, लेकिन अगर इस लेवल को बीट नहीं करता है तो चांसेस हैं कि अपसाइड जरूर देखने को मिलेगी।
जी जी रविंद्र जी, जानना चाहेंगे आपसे वो कौन से agri कमोडिटीज के टॉपिक्स रहेंगे जो इस पूरे कारोबारी सप्ताह अच्छा मुनाफा कमवा के चल सकते हैं?
देखिए, यहाँ से cotton काफी अच्छा लगा है। cotton में अभी फर्दर अपसाइड देखने को मिल सकती है, लेकिन एक करेक्शन के बाद बाय करना थोड़ा बेहतर रहेगा। इसमें 26,700 के आसपास अगर cotton मिलता है तो वहां बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं और अपसाइड में 27,500 पोजिशनल बेसिस पे टारगेट कर सकते हैं। स्टॉप लॉस रहेगा इसमें 26,100 का। और दूसरी जो कमोडिटी है वो हमारी मसाला पैक से है। मसाला पैक में हम jeera को बाय करके चल सकते हैं। 14,900 के टारगेट रहेंगे पोजिशनल बेसिस पे और स्टॉप लॉस रहेगा 14,300 का।
जी जी बहुत बहुत शुक्रिया रविंद्र जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, जानकारी साझा करने के लिए। तो ये था एक छोटा सा कृषि फसल बाजार का अपडेट कि शाम के कारोबारी सत्र में कौन सी कृषि फसल किस भाव पर कारोबार करती हुई नजर आ रही है, किस कृषि फसल के अंदर आने वाले दिनों में कितनी मंदी तेजी के साथ कारोबार दर्ज किया जा सकता है और उस पर हमारे एक्सपर्ट की क्या राय है। आपके साथ एक और बात साझा करना चाहेंगे कि कल को यानी मंगलवार के दिन शाम 5:30 बजे 5:30 पर guar और सोयाबीन के ऊपर चर्चा होने जा रही है। इसके लिए ncdex और market times TV आपके लिए लाइव आ रहे हैं शाम 5:30 बजे। आप खुद को रजिस्टर कर सकते हैं इस वेबिनार के लिए। वेबिनार पर रजिस्टर करने के लिए हमने जो वीडियो अपलोड की है, आप उस पर जाके कमेंट सेक्शन में जो लिंक साझा किया गया आपके साथ, उस पर क्लिक कर सकते हैं और जुड़ सकते हैं। आपको बता दें कि ग्वार में और सोयाबीन में आगे क्या खरीदारी रख करके चलना सही रहेगा, क्या नहीं रहेगा, इसके ऊपर ncdex और मार्केट टाइम्स और बहुत बहुत सारे अन्य जो जानकार हैं वो सारे जुड़ेंगे, जो अपनी अपनी राय रखेंगे। और जो आप हैं, आप लोग भी इस वेबिनार से जुड़ सकते हैं। बस आपको लिंक पर क्लिक करके खुद को रजिस्टर करना होगा। मैं इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी लिंक डाल दूंगा, तो आप उस पर लिंक पर क्लिक करके खुद को रजिस्टर कर सकते हैं कल के वेबिनार के लिए, जो कि शाम 5:30 बजे होगा, सिर्फ Market Times TV पर। नमस्कार।